आज हम समझेंगे कि ceiling fan में capacitor की ज़रूरत क्यों होती है। तो सबसे पहली बात तो यह है कि ceiling fan में जो मोटर होती है वह सिंगल फेस इंडक्शन मोटर होती है और single phase induction motor self starting नहीं होती है। और स्टार्टिंग टॉर्क को डेवलप करने के लिए इंडक्शन मोटर में कुछ अरेंजमेंट्स करे जाते हैं जिनको हम समझेंगे। तो किसी भी मोटर की तरह ceiling fan की मोटर में भी दो मेन पार्ट होते हैं, स्टेटर और रोटर। ceiling fan के जो अंदर वाला पार्ट होता है यह स्टेटर होता है, क्योंकि यह तो फिक्स होता है, मूव नहीं करता। जबकि इसका जो बाहर वाला पार्ट है यह घूमता है, इस पर ब्लेड लगी होती है। आप यहाँ देख सकते हैं जो बीच वाला पार्ट घूमता नहीं है, यह स्टेटर होता है, जबकि बाहर की तरफ यह जो रिंग होती है यह घूमती है। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में रनिंग टॉर्क तो होता है लेकिन स्टार्टिंग टॉर्क नहीं होता। तो रनिंग टॉर्क कौन बनाता है? यह जो बाहर वाली वाइंडिंग होती है यह होती है रनिंग वाइंडिंग। यह रनिंग टॉर्क बनाती है, यानी फ्रेम को घुमाने में मदद करती है, लेकिन यह स्टार्टिंग टॉर्क नहीं बना पाती। स्टार्टिंग टॉर्क कौन बनाता है? यह जो अंदर वाली वाइंडिंग होती है यह होती है स्टार्टिंग वाइंडिंग। अब इन दोनों ही वाइंडिंग को एक ही सप्लाई से एनर्जी दी जाती है, लेकिन इस वाली वाइंडिंग के सीरीज में capacitor लगा होता है। तो चलिए इसको और अच्छे से समझने के लिए इसको सिंप्लीफाइड कर लेते हैं। यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन दिख रहा है इसमें बहुत सारे पोल्स हैं। अभी हम इसको बिल्कुल सिंप्लीफाइड कर लेते हैं, मान लेते हैं कि सिर्फ इसमें दो पोल्स हैं। तो ये दो पोल का स्टेटर है जिसमें वाइंडिंग को बांधा गया है। यहाँ से स्टार्ट होते हुए एक ही डायरेक्शन में कंटिन्यू करते हुए यह वाइंडिंग यहाँ पर एंड होती है। तो जैसे ही हम इस वाइंडिंग को सिंगल फेस अल्टरनेटिंग सप्लाई देंगे वैसे ही अल्टरनेटिंग करंट फ्लो करेगा। यहाँ पर फेस कंडक्टर का वोल्टेज चेंज हो रहा है पॉजिटिव टू नेगेटिव, और यह जो न्यूट्रल है इसका वोल्टेज तो ज़ीरो रहेगा। तो यहाँ जब पॉजिटिव बन रहा है तो इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है और जब नेगेटिव बन रहा है तो इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है। तो इस हिसाब से हमें राइट हैंड थंब रूल के अकॉर्डिंग पता चलेगा करंट के क्लॉकवाइज घूमने पर ऊपर नॉर्थ बनेगा और एंटी क्लॉकवाइज घूमने पर ऊपर साउथ बनेगा। तो इसी तरीके से यह प्रोसेस कंटिन्यू होगी। यहाँ पे प्रोसेस को बहुत स्लो करके दिखाया गया है। हम जानते हैं कि सिंगल फेज सिस्टम में 50 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी होती है, मतलब ये जो प्रोसेस है बहुत तेज़ी से होगी। यह पोल्स अपने डायरेक्शन को बहुत तेज़ी से चेंज करेंगे।
यहाँ पर हम देख सकते हैं जब हम सिंगल फेज सप्लाई देते हैं तो पल्सेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनती है। मतलब पहले एक डायरेक्शन में मैक्सिमम होती है, फिर ज़ीरो होके दूसरे डायरेक्शन में मैक्सिमम होती है। अब रोटर को देखते हैं। रोटर में क्या हो रहा है? रोटर्स के ये जो कंडक्टर्स हैं इनमें EMF यानी वोल्टेज डेवलप होगा, और क्योंकि यह शॉर्ट सर्किट है एंड रिंग्स के थ्रू, तो इस EMF की वजह से इनमें करंट फ्लो करेगा। क्योंकि यह फील्ड इन कंडक्टर्स से लिंक कर रही है, नॉर्थ से निकलते हुए साउथ में जा रही है और साउथ से निकलते हुए वापस नॉर्थ में, साथ यह जो फ्लक्स है इन कंडक्टर से भी लिंक कर रही है। इसकी वजह से इन कंडक्टर्स में जो EMF induce होगा उसकी वजह से जो करंट फ्लो करेगा इन कंडक्टर्स में, उसको हम यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर डॉट का मतलब है करंट हमारी तरफ आ रहा है और क्रॉस का मतलब है करंट हमसे दूर जा रहा है। ये केस बिल्कुल ट्रांसफार्मर की तरह है। जैसे कि ट्रांसफार्मर में अंदर एक कॉइल होती है और उसके ऊपर एक कॉइल होती है। एक कॉइल में हम सप्लाई देते हैं अल्टरनेटिंग, तो दूसरी कॉइल में अपने आप अल्टरनेटिंग करंट फ्लो करने लग जाता है। इसी को बोलते हैं इंडक्शन, और ये बिल्कुल उसी तरीके का केस है। तो प्रोसेस को ध्यान से देखेंगे। जब यहाँ पे नॉर्थ पोल बन रहा है और इस नॉर्थ पोल के इन्फ्लुएंस में ये सारे कंडक्टर्स हैं, तो इन कंडक्टर्स में करंट का डायरेक्शन ध्यान से देखिए। आधे कंडक्टर में डॉट है मतलब हमारी तरफ आ रहा है, और आधे में क्रॉस है मतलब हमसे दूर जा रहा है। और फील्ड का डायरेक्शन ऐसा है। तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल के अकॉर्डिंग इन कंडक्टर्स में जो फोर्स लगेगा वह इस डायरेक्शन में लगेगा। उसी तरीके से इन कंडक्टर्स पे जो फोर्स लगेगा वह अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, क्योंकि इनमें करंट का डायरेक्शन अपोजिट है। बिल्कुल ऐसा ही साउथ पोल के साथ होगा। तो साउथ के इन्फ्लुएंस में ये सारे कंडक्टर्स हैं, आधों पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा और यह जो कंडक्टर्स हैं आधे, इनमें इस तरफ फोर्स लगेगा। तो इस रोटर में दोनों ही डायरेक्शन में टॉर्क लग रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी टॉर्क लग रहा है और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी टॉर्क लग रहा है। तो यह रोटर तो घूम ही नहीं पाएगा क्योंकि रिजल्टेंट टॉर्क तो ज़ीरो होगा। तो सिंगल फेज सिस्टम में जो फील्ड होती है वह पल्सेटिंग नेचर की होती है। इसको ऐसा माना जा सकता है कि दो फील्ड रोटेट हो रही हैं अपोजिट डायरेक्शन में, इक्वल एंड अपोजिट। इसको बोलते हैं डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी। ये थ्योरी है, इसके अनुसार ऐसा माना जा सकता है, लेकिन जो रियलिटी है वो आपके सामने है। तो ऐसे तो यह रोटर घूम नहीं पाएगा और इस रोटर को घुमाने के लिए हमें किसी ना किसी एक टॉर्क को वीक करना पड़ेगा।
तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, मान लीजिए हम इस रोटर को किसी एक्सटर्नल मीन से, हाथ से ही हम इस रोटर को थोड़ा सा ऐसा घुमा दे देते हैं। देखिए हम रोटर को थोड़ा सा एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहे हैं। तो अब ये जो सारे कंडक्टर्स हैं नॉर्थ पोल के इन्फ्लुएंस में, इनमें जो फोर्स लग रहा है वह इस डायरेक्शन में लग रहा है और यहाँ पर जो कंडक्टर्स हैं इन सब में जो टॉर्क है वह इस तरफ है। तो यह वाले कंडक्टर्स कम हो गए, इनका रिजल्टेंट टॉर्क इन वाले कंडक्टर के रिजल्टेंट टॉर्क से कम आएगा, तो फिर हमारा रोटर इसी डायरेक्शन में घूमना कंटिन्यू कर देगा। तो इसी कारण से जब हमारे फ़ैन का capacitor ख़राब हो जाता है और रोटर को हम किसी एक डायरेक्शन में हाथ से घुमा देते हैं तो फिर वह उसी डायरेक्शन में कंटिन्यू घूमने लग जाता है। और अगर हम फ़ैन को अपोजिट डायरेक्शन में भी घुमा देते हैं तो वह अपोजिट डायरेक्शन में ही घूमने लग जाता है। लेकिन स्टार्टिंग टॉर्क को खुद मोटर के अंदर ही डेवलप करने के लिए क्या करना होगा, मेन पोल के अलावा दो पोल और यूज़ करे जाते हैं जो इन पोल्स के परपेंडिकुलर होते हैं, यानी इंटरमीडिएट एक्सिस में होते हैं। ये पहले वाले तो मेन पोल्स है ही और इन पोल्स को ऑक्सिलरी पोल्स बोला जाता है। तो मेन वाइंडिंग तो वैसे ही बांधी जाएगी, यहाँ से स्टार्ट होते हुए ऐसे कंटिन्यू होते हुए यहाँ एंड होगी। और यह जो ऑक्सिलरी पोल है इनकी यह जो वाइंडिंग है इसको बोल सकते हैं ऑक्सिलरी वाइंडिंग या स्टार्टिंग वाइंडिंग। यह भी इसी प्रकार से बांधी जाएगी, यहाँ से स्टार्ट होते हुए ऐसे कंटिन्यू होते हुए यहाँ पर एंड होगी। और स्टार्टिंग वाइंडिंग को रनिंग वाइंडिंग के पैरेलल में कनेक्ट करा जाता है और स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज़ में एक capacitor लगा दिया जाता है। पैरेलल में कनेक्ट करने के लिए एक एंड को यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है, यहाँ पर हम फेज़ दे ही रहे हैं, और दूसरे एंड को यहाँ कनेक्ट कर देंगे ताकि इसको भी न्यूट्रल मिल जाए। तो दोनों ही पैरेलल में है, बस फ़र्क इतना है कि स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज़ में एक capacitor लगा हुआ है। अब capacitor का हमें पता है यह वोल्टेज के चेंज को अपोज करता है, यानी इसमें करंट जो है वह 90 डिग्री लीड कर जाता है। तो अब जब हम इसमें सप्लाई देंगे तो इस प्रकार से यहाँ न्यूट्रल और यहाँ फेज़ देने से इन वाइंडिंग्स में करंट फ्लो करेगा। ध्यान से देखा जाए तो इस वाइंडिंग के सीरीज़ में capacitor होने की वजह से इस वाइंडिंग का जो करंट है वो मेन वाइंडिंग के करंट को 90 डिग्री लीड कर रहा है। इसका मतलब मेन वाइंडिंग का करंट मैक्सिमम होने से पहले ही ऑक्सिलरी वाइंडिंग का करंट मैक्सिमम हो चुका होता है। अब हम इनके मैग्नेटिक पोल्स को देखेंगे तो यह कुछ इस तरीके से बदलेंगे। इसको ध्यान से समझे तो मेन वाइंडिंग के पोल्स बनने से पहले ही ऑक्सिलरी वाइंडिंग के जो पोल्स हैं नॉर्थ और साउथ वह मैक्सिमम हो चुके होंगे।
और जब यह रिड्यूस होके ज़ीरो होंगे तो मेन वाइंडिंग के पोल्स बन के अपना मैक्सिमम होंगे। तो यह प्रोसेस ऐसे ही कंटिन्यू होती रहेगी। और अगर हम इसको और ध्यान से देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। मतलब पहले साउथ यहाँ डेवलप हो रहा है, फिर साउथ यहाँ पहुँच जा रहा है, फिर साउथ इधर कंटिन्यू होते हुए ऐसा रोटेट हो रहा है। तो इस तरीके से south continuously anti clockwise rotate हो रहा है और इसी तरीके से नॉर्थ भी एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है। यानी दो अलग वाइंडिंग यूज़ करने की वजह से और capacitor को यूज़ करने की वजह से हम रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर पा रहे हैं। तो अब रोटर में क्या हो रहा है ध्यान से देखिए। जैसा कि मैंने बताया था, जब रनिंग वाइंडिंग में करंट ज़ीरो होगा तब स्टार्टिंग वाइंडिंग का करंट मैक्सिमम हो चुका होगा, यानी यहाँ पर नॉर्थ पोल मैक्सिमम बन चुका होगा। अब जब यह नॉर्थ पोल कोलैप्स होगा तो यह रोटर के कंडक्टर में ईएमएफ को इंड्यूस करेगा और करंट को फ्लो कराएगा। करंट कैसे फ्लो होगा ध्यान से देखिए। ये जो ऊपर वाले सारे कंडक्टर हैं इनमें करंट का डायरेक्शन डॉट होगा, मतलब हमारी तरफ, और नीचे वाले सारे कंडक्टर्स में करंट का डायरेक्शन क्रॉस होगा, मतलब हमसे दूर जाता हुआ। अब यह नॉर्थ पोल ख़त्म हो रहा है तब तक यह मेन पोल पे नॉर्थ पोल बनना चालू होगा। तो इस नॉर्थ पोल के इन्फ्लुएंस में ये सारे कंडक्टर्स हैं, इनमें करंट एक ही डायरेक्शन में है। तो अब फील्ड का डायरेक्शन ये है और करंट का डायरेक्शन हमारी तरफ है। लेफ्ट हैंड रूल के अकॉर्डिंग इन सारे ही कंडक्टर पे इस तरफ फोर्स लगेगा, इसका मतलब रोटर के ऊपर एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क लगेगा। बिल्कुल यही साउथ पोल के साथ होगा। इन सारे ही कंडक्टर्स में करंट का डायरेक्शन क्रॉस है, मतलब हमसे दूर की तरफ, तो इन सब में जो टॉर्क लगेगा वह इस डायरेक्शन में लगेगा। तो यह ऑक्सिलरी पोल क्या कर रहे हैं, जो क्लॉकवाइज रोटेटिंग फील्ड थी उसको पूरी तरीके से कैंसिल कर दे रहे हैं। तो अब जैसा कि इस रोटर पर टॉर्क लगेगा तो यह उस डायरेक्शन में ही घूमने लगेगा। तो फाइनली आप इस एनिमेशन में रोटर का कंटिन्यूस रोटेशन देख सकते हैं। अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो पता लगेगा जो भी कंडक्टर नॉर्थ पोल के इन्फ्लुएंस में आ रहे हैं उनमें करंट का डायरेक्शन हमेशा डॉट है, और साउथ पोल के सामने जो कंडक्टर्स आ रहे हैं उनमें हमेशा करंट का डायरेक्शन क्रॉस है। तो हमेशा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही टॉर्क लगता रहेगा। तो ये सब पॉसिबल नहीं होगा अगर हम capacitor यूज़ नहीं करेंगे तो इसलिए ceiling fan में capacitor की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों याद रखें, यहाँ पर हमने कंस्ट्रक्शन को सिंप्लीफाइड करा था, सिर्फ 4 पोल माने थे। अगर 4 पोल होंगे फ़ैन में तो फ़ैन बहुत तेज़ रोटेट करेगा। तो वास्तव में ceiling fan के स्टेटर में काफ़ी सारे पोल्स होते हैं।
ताकि फ़ैन जो है वो थोड़ा स्लो रोटेट करे। तो I hope कि अब आप लोग समझ चुके होंगे कि ceiling fan में capacitor की ज़रूरत क्यों होती है। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा, इसे शेयर भी करिएगा, क्योंकि आप लोग का यही सपोर्ट हमें मोटिवेट करता है ऐसे ही अच्छे वीडियो लाने के लिए। तो चलिए जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक मैं आपसे आज्ञा लेना चाहूँगा। वीडियो को धैर्य के साथ अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।